Hello students, welcome और welcome back to class English simplified and thank you so much for joining us. तो स्टूडेंट्स, आज हम एक करेक्टर स्केच को देखेंगे और वो है सुब्बू कोथामंगलम का। और ये जो करेक्टर है हमारा पोएट्स एंड पैनकेक से हमने लिया है और ये Class 12 Flamingo बुक का चैप्टर नंबर 6 है। तो स्टूडेंट्स, ये जो करेक्टर है ये एक काल्पनिक करेक्टर नहीं है, ये एक रियल करेक्टर है जो कि साउथ इंडिया की फिल्म इंडस्ट्री में बड़ा ही फेमस है। तो यहाँ पर हम जो इसके करेक्टर स्केच को देखेंगे वो सिर्फ हम चैप्टर पर बेस्ड देखेंगे कि चैप्टर में हमें जितना इसके बारे में बताया गया है हम उतना ही यहाँ पर डिटेल इसकी देखने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं। Subbu Kothamangalam was a Brahmin by caste. अब जो सुब्बू कोथामंगलम है ये जाति से ब्राह्मण थे। Subbu was a many sided genius. जो सुब्बू था वो कई फील्ड में माहिर था, कई फील्ड में वो योग्यता उसने ले रखी थी। He placed at number second positions at the Gemini studio. और जेमिनी स्टूडियो में उसकी सेकंड पोजीशन थी। नंबर फर्स्ट पोजीशन पर जेमिनी स्टूडियो में उनके बॉस आया करते थे जिनका कि जेमिनी स्टूडियो था और वो था mister S S Vasan. The boss of Gemini Studio was Mr. S. S. Vasan and he was also a role model of Subbu. अब जो बॉस थे जेमिनी स्टूडियो के मिस्टर एस एस वासन, ये सुब्बू के एक रोल मॉडल भी थे। सुब्बू इनको बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया करता था। Subbu was completely dutiful towards him. और जो सुब्बू था उनके प्रति पूरी तरह से कर्तव्यनिष्ठ था, यानी कि वो अपने बॉस के प्रति बहुत ज़्यादा ईमानदार था और उनका हर तरीके से वो ध्यान रखा करता था। He was born in a Brahmin family and because of this he got many good opportunities in his life. अब क्योंकि उन्होंने एक ब्राह्मण फैमिली में जन्म लिया था और इसी वजह से उनके सामने बहुत अच्छी अवसर उनको मिले अपनी लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। He had the ability to look cheerful at all time. अब उनके पास एक ऐसी एबिलिटी थी कि वो हर समय हमेशा ही बड़े खुश नज़र आया करते थे, हंसते हुए नज़र आया करते थे। He always had work for somebody and he had great loyalty to his work. अब हर किसी की मदद करने के लिए तैयार रहते थे, कोई भी कार्य उन्हें नज़र आता था किसी के लिए भी तो वो तुरंत उसको करने के लिए तैयार थे और वो अपने काम के प्रति बहुत ही ज़्यादा ईमानदार थे। काम से वो जी नहीं चुराया करते थे और जो काम जैसा काम उन्हें मिले वो तुरंत खुशी-खुशी उसको पूरा करने में विश्वास किया करते थे। Subbu had an intimate relationship with his boss Mister Vasan. अब सुब्बू का जो उनके बॉस थे मिस्टर एस एस वासन, इनके साथ एक बहुत ही ज़्यादा इंटीमेट रिलेशनशिप था। ये बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते थे उनके साथ रहकर। तो he was very helpful to all people of the Gemini Studios. अब वो जेमिनी स्टूडियो में सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा करते थे।
As well as all the relatives and acquaintances. और इसी तरीके से उनके जितने भी रिश्तेदार थे और जितने उनके जान पहचान वाले थे वो सबके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहा करते थे। Still people not liked him because he was too close to his boss. लेकिन इसके बावजूद जो लोग थे उनको बिल्कुल पसंद नहीं करते थे और उसका मेन कारण यही था कि बॉस उन पर बहुत ज़्यादा विश्वास करते थे और जो जेमिनी स्टूडियो के बॉस थे मिस्टर एस एस वासन, वो उनके बहुत ज़्यादा करीब थे। तो लोग उनकी योग्यताओं को नहीं देखते थे, सिर्फ इसी बात से उनसे जेलस रहते थे कि आखिर बॉस इस पर इतना विश्वास क्यों किया करते हैं। He had the solution of all problems at one place. अब उनके पास सभी प्रॉब्लम का हल हुआ करता था सिर्फ एक जगह पे, यानी कि एक सुब्बू कोथमंगलम एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जाने जाते थे कि जिनके पास हर किसी प्रॉब्लम का हल हुआ करता था। He seemed to be indulged in every important affairs of the company. अब वो कंपनी के कोई भी कार्य हो उसी कार्य में उनको वो कार्य करते हुए देखा जा सकता था, हर कार्य करने में वो निपुण थे। He also had the artistic talent as he was a poet and novelist also. और इसके साथ साथ उनके अंदर आर्टिस्टिक टैलेंट भी बहुत ज़्यादा था और वो एक कवि थे और उसके साथ साथ एक नॉवल भी लिखा करते थे, एक उपन्यासकार भी थे। He used to write in a simple way for common mass. अब वो आम लोगों के लिए बहुत ही सिंपल वे में लिखा करते थे जिससे कि सभी लोग उनसे बहुत जल्दी से कनेक्ट हो जाया करते थे। He was an amazing actor. वो एक बहुत ही शानदार एक्टर थे। Though never acted for a lead role but got more praise than the main character. अब बेशक उन्होंने किसी भी फिल्म में कोई लीड रोल प्ले नहीं किया था, लेकिन इसके बावजूद जब भी उन्होंने कोई रोल किया तो जो मेन कैरेक्टर होता था स्टूडेंट्स फिल्म का, उससे ज़्यादा उनको ज़्यादा प्रशंसा मिल जाया करती थी, यानी कि उनके रोल को एक छोटे से कैरेक्टर में भी उनको बहुत ज़्यादा लोग अप्रिशिएट किया करते थे और मेन कैरेक्टर के बजाय उनको ज़्यादा प्रशंसा मिला करती थी। He had a solution for every problem of his boss. अब जो उनके बॉस थे मिस्टर एस एस वासन, उनके पास अगर कोई भी प्रॉब्लम होती थी तो उसके पास उनकी हर प्रॉब्लम का हल हुआ करता था। His boss used to call him trouble shooter. और उनके बॉस जो थे अक्सर उन्हें क्या कहा करते थे कि ये तो संकट मोचन है, यानी कि मेरी किसी भी प्रॉब्लम का हल इसके पास है और मैं कभी भी परेशान होता हूँ तो ये फ़ौरन मुझे उस परेशानी से बाहर निकाल देता है। He was all rounder. वो एक ऑलराउंडर थे। He was an Indian poet. और इसके साथ साथ वो एक भारतीय कवि भी थे। He was a lyricist. और वो एक गीतकार थे। He was an author, actor and film director based in Tamil Nadu. और तमिलनाडु की फिल्म इंडस्ट्री में वो एक ऑथर थे, लेखक थे, एक एक्टर भी थे और उसके साथ साथ वो एक फिल्म डायरेक्टर भी थे। यानी कि स्टूडेंट्स उनके अंदर ऑलराउंडर वाली एबिलिटीज़ थी। कोई भी कार्य उन्हें दिया जाए वो हर कार्य को बहुत ही बखूबी निभा जाया करते थे। He wrote the cult classic Tamil novel Thillana Mohanambal. और उन्होंने एक कल्ट क्लासिक नॉवल लिखा तमिल नॉवल उन्होंने लिखा जिसका नाम था थिलाना मोहनम्बल और जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा लोकप्रियता मिली। लोगों ने इस नॉवल को बहुत ज़्यादा पसंद किया and was awarded the Padma Shri और उनको पद्मश्री के अवार्ड से भी नवाजा गया। तो स्टूडेंट्स, ये जो सुब्बू कोथामंगलम थे ये बहुत ही ज़्यादा हंसमुख व्यक्ति थे, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड थे और इसी वजह से लोग इनसे जेलसी फील किया करते थे। बेशक वो कितने ही लोगों के लिए हेल्पफुल रहा करते थे, फिर भी लोग उन्हें पसंद नहीं करते थे। तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है ये करेक्टर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Keep watching, stay connected. Thank you.